और देश में बढ़ते कोरोना के संक्रमन को देखते हुए राजस्थान में भी लॉक्टाउन किया गया है राजस्थान में 31 मार्ज तक लॉक्टाउन रहेगा लेकिन इस दौरान जो जरूरी सेवाए हैं वो चलती रहेंगे 31 मार्ज तक पूरे राज में सारवजनिक बईवन रूब दिये गए हैं और साथी मौल और दुकाने भी बंद रहेंगी इसका अलावा विदेशी परेटक भी आये थे और सबसे पहले यहां पर करोना पॉजिटिव मिला था तो इस चक्कर में यहां पर सरकार पहले दिन से ही काफी गंबीड थी और अब लॉकडाउन के बाद जो गरीब तपके के लोगवने राशन की दुकानों से दो महीने का नी शुल्क देने का सरकार ने वादा किया है इसके अलावा सरकार की कोशिश यही है कि कल जब पूरा जैपूर एक तरह से कहो तो बंद था तो उस वक्त सरकार के कई सारे मंत्रियों और विदाएक सड़कों पर गुमें उन्होंने आम जंता की परेशानी समझने कोशिश की कि यदि इसी तरह का बंद होता है तो या लॉक डाउन की सरकार जो आने वाले 31 मार्च तक सरकार ने आदेश दिया है उसको किन किन लोगों को परेशानी हो रही है कहां कहां सुधार की जरूरत है तो इस तरह का हूमवर्क भी किया गया है राशो गेलो सरकार और उनके मंत् इक धरम उन्हे 31 मार्च तक भी नहीं बना है